हाय दोस्तों, itech में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज है फर्स्ट मई 2020 और मेरे हिसाब से आज का दिन मेरे लिए थोड़ा सा खास होने वाला है, क्योंकि आज के दिन से ही मैं मेरी tech news सीरीज जो कि बंद पड़ी है उसे मैं दोबारा से स्टार्ट कर रहा हूं। देखिए, मैं आपको पहले बता दूं कि tech news सीरीज हमारी itech पर कोई नई सीरीज नहीं है, पहले से ही ये सीरीज अवेलेबल है और उस पर मैं कई सारे वीडियो बना चुका हूं और काफ़ी लोगों को वो वीडियो पसंद भी आ रहे थे। बट कुछ वक्त से मैं उस सीरीज पर काम नहीं कर रहा था, उस पर मैं वीडियो नहीं बना रहा था। बट अब मैंने सोचा कि क्यों ना उस सीरीज को दोबारा से स्टार्ट किया जाए और I hope वो सीरीज आपको काफ़ी पसंद आएगी, क्योंकि पहले भी काफ़ी पसंद आ रही थी। और पसंद आने की सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि उस पर मैं जो भी न्यूज़ दे रहा हूँ, जो भी बातें बता रहा हूँ, वो बिल्कुल रियल और सच्ची होती है। तो चलिए यहाँ पर अब उस सीरीज को आज से दोबारा से स्टार्ट कर रहे हैं, तो बिना टाइम गए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं टेक। तो आज की tech news में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के बारे में। अब आप बेहद ही जल्द अपने एक ही व्हाट्सएप अकाउंट को एक से ज़्यादा स्मार्टफोन में एक ही वक्त में यूज़ कर पाएंगे। देखिए, व्हाट्सएप काफ़ी लंबे टाइम से Multi-Device features पर काम कर रहा है और ये फीचर्स हाल ही व्हाट्सएप के एंड्रॉइड बीटा वर्जन में देखा गया है, जिसकी मदद से आप अपने एक ही व्हाट्सएप अकाउंट को एक साथ कई सारे डिवाइस में लॉग इन कर पाएंगे। तो पहले आप ये समझ लीजिए कि ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पर आप बिना नया अकाउंट बनाए कई सारे डिवाइस पर अपना एक ही व्हाट्सएप अकाउंट एक साथ यूज कर पाएंगे। आसान शब्दों में कहूं कि अगर आपके पास एक व्हाट्सएप अकाउंट है और पांच स्मार्टफोन है तो आप उन पांचों स्मार्टफोन में अपना व्हाट्सएप लॉगिन कर पाएंगे और इसके लिए आपको नया अकाउंट बनाने की भी जरूरत नहीं है। और मजे की बात यह है कि जैसे जैसे आप नए, अ, डिवाइस जोड़ते जाएंगे तो उन सभी डिवाइस पर आपका व्हाट्सएप का डेटा भी ट्रांसफर किया जाएगा और जब भी कोई मैसेज आता है या फिर कॉल आता है तो उन सभी के नोटिफिकेशन उन सभी डिवाइस पर एक साथ में दिए जाएंगे। और यहां पर प्राइवेसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने यहां पर कुछ नया किया है। क्या किया है, यहां पर जब भी आप कोई नया डिवाइस जोड़ते हैं अपने अकाउंट के साथ तो आपके जितने भी कॉन्टैक्ट हैं तो उन सभी को नोटिफिकेशन दिया जाएगा ताकि उन्हें पता चले कि आपने एक नया डिवाइस अपने अकाउंट के साथ जोड़ा हुआ है। अब यहां पर व्हाट्सएप बीटा इन्फो ने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है जहां पर हम व्हाट्सएप की स्क्रीन को देख सकते हैं, जहां पर साफ तौर पर log in on a new device यानी कि नए डिवाइस में लॉग इन करें। स्क्रीन पर एक और मैसेज लिखा है, मोबाइल डेटा का इस्तेमाल करने पर धीमा काम करेगा और हो सकता है कि आपका ज्यादा डेटा खर्च हो जाए। अब यहां पर साफ तौर से पता चल रहा है कि व्हाट्सएप हमें वाईफाई का यूज करने के लिए कह रहा है ताकि कोई बड़ी फाइल ट्रांसफर की जाए। मगर व्हाट्सएप बीटा ने यह भी साफ किया है कि यहां पर कोई दूसरी फाइल नहीं, सिर्फ आपकी चैट हिस्ट्री को ही ट्रांसफर किया जाएगा। अब मुझे ये लगता है कि ये फीचर्स खास तौर पर उन लोगों के काफी काम आ सकता है जो छोटा-मोटा बिजनेस करते हैं, जिन्हें एक ही व्हाट्सएप पर सारे कस्टमर के मैसेज या फिर कॉल रिसीव करने पड़ते हैं, तो उनके लिए फीचर्स काफी यूजफुल होने वाला है। अब मुझे लगता है कि यहां पर कई सारे लूप होल है, क्योंकि ऐसा कर कर तो कोई भी आपका व्हाट्सएप अकाउंट हैक कर सकता है, कोई भी आपके व्हाट्सएप नंबर को किसी दूसरे डिवाइस में लॉगिन भी कर सकता है। अब देखना यह है कि व्हाट्सएप इसके लिए क्या नया अपडेट लाता है, कैसे इन सभी चीजों से आपके अकाउंट को बचा सकता है।
आपका इस अपडेट के बारे में क्या कहना है, क्या ये अपडेट आना चाहिए? फिलहाल ये अपडेट आया नहीं है, बट जैसा ये अपडेट आता है तो क्या मैं इस पर वीडियो बनाऊं, जरूर से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और आपकी क्या राय है इस अपडेट के बारे में ये भी जरूर से बताना। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सएप के सभी ग्रुप में, क्योंकि व्हाट्सएप का ही अपडेट है, हो सकता है कि उन्हें ये अपडेट काफी पसंद आ जाए। और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं, नई नई न्यूज़ के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय।